बगवान के जितने गुर्णगान करें बहुत थोड़े हैं किसी शिष्ष ने गोतम बुद्ध बगवान से पूछा था कि आपने तो बहुत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरप ऐसे ही है जैसे प्रत्वी मैंसे कोई एक कंड को मैंने जान लिया हो यह अनंत को यह परमेश्वर को कोई नहीं झान पाया है यह अनंत है अखंड है, अचेद है, अबेद है अद्वैतं अच्चुतं अनाधिं अनंति रूपं आध्यं पुरान पुरुसं नवयोवनंच वेदेशु दुरलभं एदुरलभं आत्मभाग्तो गुविन्दमादि पुरुसं तमावं भजामी वेदेशु दुरलभं उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे शुदुरलभं वेदेशु दुरलभं एदुरलभं आत्मभाग्तो लें आत्म भक्तों जो बहगवान के परम प्रेमी भक्ते हैं अर्जुन जैसे, उदव जैसे, प्रलाद महराज जैसे, ध्रू महराज जैसे, अदुर लव, उनके लिए अदुर लव है उनको बहगवान को समझ पाना बड़ा सरल है, क्यों? प्रेम आत्म भक्तो क्योंकि प्रेम ही भक्ते हैं प्रेम बड़ी चीज है प्रेम से ही परमिश्र को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से जानने की कौशिश करी तो व्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ति कहा है, भक्ति विलोच नेना, प्रेमान्यन चुरिता, भक्ति विलोच नेना, भक्ति बरे नेत्र होने चाहिए, भक्ति के चक्षु होने चाहिए, प्रेम के चक्षु, तब उनकी पहचान होती है, जल्दी से पहचान होती है, फिर उजर्रे जर्रे में इसकी पहचान की वो छोटी-छोटी चिडियों में भी वो इ बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सूरिये में उनीका प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वो ही है अगनी के रूप वो ही है वायू के इसपर्ष वो ही है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है यह भगवान के कलाएं हैं विभूतिया है भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लिन कभी हम यह उठा के नहीं देखते जल सरोतों में गंगा मैं हूँ आज वेग्यानी की इस नतीजे पर पहुँचेगी संसार के जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागी रत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन किये उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा की जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो तो तुरंति विश्व भगवान की याद करता है कि विश्व के चर्णों से आई गुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन्न हो जाता है उप्राणी अब्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं बैकुंठ के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वर्गवास हो गया, या वैकुंट सिदार गये, कहने से नहीं, कहने से काम नहीं चलता, हो ता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे, या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे, सीधा नहीं बोलते की मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परम रह्ष्मई महा मंत्र भगवान को रिजानेगा इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Name of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जो कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्जल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्जल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्जल करे हमारे और हमारी भावना उज्जल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे पूरी तरह पेन, एंग्जाइटीज काम, क्रोध मद मोह मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे चारतों से घे रहेंगे ये छो दुख्मन कहा इनको सडरी पूर ये सबसे बड़े दुख्मन है हमारा पतन करने के लिए हमको राश करने के लिए हमको नरक तक लिए जाने के लिए इनसे बचना चाहिए यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत बिशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरद्धा के भी से में बतलाया, कि सरद्धा जो इर्दे में होती है, सरद्धा का उदे होता है नाभी से, नाभी के इंदर से, इर्दे में आकर कि इसका फूल खिलता है सरदा बलवती होती है सरदा के बिना प्रेम उदे नहीं होता पहले सरदा उदे होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं फल लगते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उदय होगा फिर सरदा कैसे उदय हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरदा उदय होने के लिए हमको तत्य ग्यान चाहिए तत्य ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक मा अपनी बा, बेटे को, पुत्र को, चोटे बच्चों को बार-बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लिए बच्चा दो साल का, तीन साल का, चार साल का, आठ साल का डौलम जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों क्यों क्योंकि भार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे अरे रामलाल अरे कृष्णलाल अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्ध होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रती हमारे इर्दे में प्रेम जागरित होता है प्रेम जागरित होता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं, गुरुजी के चरणों में बैठते हैं, जिनको अनवव हो गया है, रिलाजिशन हो गया है, भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है, भगवत साक्षातकार हो गया है, ऐसे संतों के चरणों म जा के सरफ्टेक ते हैं, कि हमको भी कुछ ग्यान मिले, उस ग्यान से सरद्धा पैदा होती है, जो अन्भॉस माँन आत्मा ने किया, जिनोंने तत्तों से उस एश्वर को पेचाना जाना, वो ग्यान अपदेश करता है। उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है गुरु के वाक्यों में फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती है तवी तो भगवान स्री कृष्ण ने उबदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परीप्रशनेन सेवया उबदेख्षंती ती ज्ञानम ज्ञानिनस तत्वदर्शिना हे अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शर्ण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्यान उबदेश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है सरद्धा पैदा होती है सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे काती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई, मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई, सारा विश्व्ब्रमान समाइत इसलिए तो अद्वत कहके बोला भगवान को कि सबुकुत तो उसकेंदर ही हैं हम भी आप भी सारे पसूप पंची जल तृलाव समुद्र सब भगवान केंदर हैं कि तो गुरु जी भी वहान केंदर ही IS बार नहीं मीरा कहती है कि मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पती सोही संतन धिंग बैठ बैठ लोकलाज खोई संतन के बीच में जाकर मीरा नाचने लगी भगवान की गुणगान करने लगी तात मात भाई बंधू आपनों न कोई मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई अस्वन जल सीच सीच अब तो छट पटाती है प्रभू से मिलने बहुत बियोगी नहीं बन गई भगवान के विरह में भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदे चट पटाने लगा तो चट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आशू मरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हंसता है कभी कि महा भाव में चला जाता है मेरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल भोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिरदर गोपाल अरी मा मेरा तो गिरदर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरन में आएए भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए इस शरन मा आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसार है बिसार ये उटते बैठते सोते जागते नाते दोते, खाते पीते, चलते फिरते, बच्चों को खिलाते, कमाई करते, कभी भी भगवान को नहीं बुलाईए भगवान आपके इर्दे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको क्या आप क्या विचार कर रहे हैं आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है, परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बुन्द में वोई गुन्द तक्र्ट्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे ही बुन्द भी सौल्टी है तरल है एसे ही हम भगवान की अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म आमारा और आमारी पेवर कॉंशियसनेस का बगवान से मिलता है एकदम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हमाँ हम पेवरिटी को खोच चुके इसलिए आभी बगवान को भी पहचानते नहीं बगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णात्मा सतोगुण में जीती है अपनी जीवन को नहीं सत्वगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर इसलोकों में ये तीनों गुणों का वर्णन किया है आर का चैप्टर रखा भगवान ने सत्रु अध्या के प्रारव में आर भगवान ने क्यों रखा क्योंकि ये मनुष्य ये प्राणी ये पल्ची ये देवता ये देवियां ये ब्रह्मा बड़े बड़े सभी आर के ही रूप है ये साणा हमारा शरीष ये आहर का ही स्वरूप है जो जो आहर हमने किया खाया पीया वह इतु डवलप हुआ है चाहे वो माके गर्ब के अंदर कुछ आहर मिला हो या भार आने पर इस्तनपान करके मिला हो या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने, अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई, उसे से ये शरीर डवलप हुआ है. तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है, वो पहला गुरू है, समाज का, ये शरीर का, बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है. जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है, और बड़ा होता जाता है. और उसकी भावना में, वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है, कि ये भूजन अच्चा है, मेरी माँ खिलाती है, इसमें दोश क्या है? शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुंदर गेहों की रोटिया है, बास्मति चावल है, खाखा के में, में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध माँ होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मनमस्तिस्क में, बुध्धी में सतोगुन प्रबला वस्ताम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है, घी रजोगुन नीचे दबा रहता है, तमोगुण और भी बिलकुल दब जाता है, सतोगुण दबा देता है, लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं, बच्वन से ही कैकड़े का सूप पिलाओ, गव के बच्चड़े कटते हैं संसार में, उचलते हुए, खिलाओ, कंचड़े बिच्चु खिलाओ, मक्खी मच्चर खिलाओ, टूना मचली खिलाओ, सूर, टीतर, कबूतर,